om shanti. आज प्यारे Avyakt Bapdada के 14 जनवरी 1980 के अव्यक्त मधुर महावाक्यों पर मनन चिंतन करते हैं। आज के Murli का विषय है रूहानी सेनानियों से रूहानी कमांडर की मुलाकात। मैं ब्रह्मा कुमारी उषाबेन माउंट आबू से और हमारे साथ हमारे वरिष्ठ भ्राता बृजमोहन भाई जी आज हमारे साथ है। आज विशेष कौन सा संगठन है? इस संगठन को अपने डबल सेवाधारी बच्चों को, जो हर एक डबल सेवाधारी व डबल नॉलेजफुल है, ऐसे ग्रुप को देखकर आज वतन में एक विशेष संवाद चला। ब्रह्मा बाप बोले, ये विशेष मेरी भुजाएं हैं। शिव बाप बोले, यह मेरी रुद्रमाला है। रुद्रमाला में विशेष मणके हैं। ऐसे चिट चैट चलते हुए शिव बाबा ने पूछा ब्रह्मा बाप से कि आपकी ये सब भुजाएं राइट हैंड्स है या लेफ्ट हैंड्स भी है?
हम्म।
राइट हैंड अर्थात सदा समान, स्वच्छ और सत्यवादी। तो बाबा पूछे, तो सब राइट हैंड्स है? तो ब्रह्मा बाप मुस्कुराए और मुस्कुराते हुए बोले कि हर एक का पोतामेल तो आपके पास है ही।
हम्म।
तो बाबा कहे, जब पोतामेल देखने की बात आई, हर एक बच्चे का पोतामेल सामने इमर्ज हुआ।
हाँ।
कैसे इमर्ज हुआ?
हम्म।
एक घड़ी के रूप में, जिसमें हर एक की चार सब्जेक्ट्स के चार भाग थे।
हम्म।
जैसे यहाँ सृष्टि चक्र का चित्र बनाते हो, हर भाग में अलग-अलग कांटे लगे हुए थे, जो हर एक के चारों ही सब्जेक्ट्स की परसेंटेज बता रहे थे।
अच्छा। वाह।
सबके पोतामेल स्पष्ट दिखाई दे रहे थे।
हम्म।
पोतामेल देखते हुए Bap dada आपस में बोले, समय की घड़ी और बच्चों के पुरुषार्थ की घड़ी दोनों को देखते हुए क्या दिखाई दिया?
हम्म।
समय की घड़ी फास्ट है और बच्चों के पुरुषार्थ की घड़ी मेजॉरिटी की दो भाग अर्थात दो सब्जेक्ट के रिजल्ट 75% फिर भी ठीक थी,
हम्म।
लेकिन दो सब्जेक्ट के परसेंटेज की रिजल्ट बहुत कम थी।
हम्म।
तो Bap dada बोले, इस रिजल्ट के प्रमाण एवर रेडी ग्रुप कहेंगे। जैसे विनाश का बटन दबाने की देरी है, सेकंड की बाजी पर बात बनी हुई है, ऐसे स्थापना के निमित्त बने हुए बच्चे एक सेकंड में तैयार हो जाए, ऐसा स्मृति का समर्थ बटन तैयार है।
हम्म। हम्म।
जो संकल्प किया और अशरीरी हुए, संकल्प किया और सर्व के विश्व कल्याणकारी ऊंची स्टेज पर स्थित हो गए और उसी स्टेज पर स्थित हो साक्षी दृष्टा हो विनाश लीला देख सके। देह के सर्व आकर्षण अर्थात संबंध, पदार्थ, संस्कार, इन सब के आकर्षण से परे, प्रकृति की हलचल के आकर्षण से परे, फरिश्ता बन ऊपर की स्टेज पर स्थित हो शांति और शक्ति की किरणें सर्व आत्माओं के प्रति दे सके,
हम्म। हम्म।
ऐसी स्मृति का समर्थ बटन तैयार है।
हम्म।
ये शिव बाबा पूछ रहे हैं ब्रह्मा बाबा से, या ब्रह्मा बाबा पूछ रहे हैं शिव बाबा से?
नहीं, शिव बाबा के पास ही है ना पोता मेल।
हम्म,
तो शिव बाबा ने इसको स्पष्ट किया, सामने लाया। तो शिव बाबा ही पूछ रहे हैं हम लोगों से।
हाँ जी, हम्म। जब दोनों बटन तैयार हो तब तो समाप्ति हो, तब तो समाप्ति हो।
हम्म। हम्म।
इस ग्रुप को देखकर वतन में पोतामेल इमर्ज हुआ।
हम्म।
बाहुबल वाली सेना में भी वैरायटी प्रकार के सैनिक होते हैं।
हम्म।
बाबा कहे जैसे बाहुबल वाली सेना में भी वैरायटी प्रकार के सैनिक होते हैं।
हम्म।
कोई बॉर्डर पर जाने वाले, युद्ध के मैदान पर जाने वाले, अर्थात डायरेक्ट वॉर करने वाले, और दूसरी उनकी पालना करने वाले पीछे होते हैं। डायरेक्टर तो बैकबोन होते हैं। ऐसे ही यह जो ग्रुप है वह मैदान पर सेवा करने वाला ग्रुप है। मैदान में आने वाली सेना के आधार पर ही विजयी अथवा हार की बात होती है।
हम्म।
अगर मैदान में आने वाले कमजोर, शस्त्रहीन, डरपोक होते हैं तो कभी भी डायरेक्टर की विजय नहीं हो सकती है।
हम्म। हम्म। हो सकती।
विश्व कल्याण के मैदान पर यह सेवाधारी ग्रुप है, यह ग्रुप बहादुर है।
हम्म। हम्म।
सामना करने की शक्ति अर्थात अनुभव कराने की शक्ति, सभी को श्रेष्ठ चरित्र द्वारा बाप दादा का चित्र दिखाने की शक्ति ऐसे शस्त्रधारी है।
हम्म। हम्म।
क्या समझते हो? ऐसे शक्ति स्वरूप ग्रुप है। चारों ही सब्जेक्ट्स के चारों ही अलंकारधारी हो।
हम्म।
दो भुजा वाले शक्ति स्वरूप हो या चार भुजा वाले हो, ये चार अलंकार चार सब्जेक्ट्स की निशानी है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो सभी अलंकार धारण किए हुए हैं या किसी ने दो धारण किए हैं, किसी ने तीन किए हैं, या एक धारण करते हैं तो दूसरा छूट जाता है।
हम्म।
तो इस ग्रुप का महत्व समझा। तो ये बाबा ने जैसे पूरा पोता मिल बता दिया। फिर बाबा कहे, श्रीमत का कांटा ठीक तो तराजू के दोनों पलड़े बराबर होंगे।
हम्म।
सेवा के मैदान पर आने वाला ग्रुप है, अर्थात विजय के आधार मूर्त ग्रुप है। आधार मूर्त मजबूत होना, आधार हिलने वाले तो नहीं है ना। जैसे ज्ञान और सेवा, इन दो सब्जेक्ट्स के ऊपर रिजल्ट 75% देखी, वैसे याद और धारणा इन दो सब्जेक्ट्स पर भी ज्यादा अटेंशन दे। चारों ही अलंकारधारी बनो, नहीं तो सृष्टि की आत्माओं को संपूर्ण साक्षात्कार करा नहीं सकेंगे। इसलिए इन दो अलंकारों को धारण करने के लिए विशेष क्या अटेंशन रखेंगे? डबल सेवाधारी हो, लौकिक और ईश्वरीय। शरीर निर्वाह अर्थ और आत्मनिर्वाह अर्थ डबल सेवा मिली हुई है और दोनों ही सेवा बाप दादा के डायरेक्शन प्रमाण मिली हुई है। लेकिन दोनों ही सेवा में समय का, शक्तियों का समान अटेंशन देते हो।
तराजू के दोनों तरफ समान रखते हो, कांटा ठीक रखते हो कि बिना कांटे के तराजू रखते हो? कांटा है श्रीमत। अगर श्रीमत का कांटा ठीक है तो दोनों साइड समान होगी, अर्थात तराजू का बैलेंस ठीक होगा। अगर कांटा ही ठीक नहीं तो बैलेंस रह नहीं सकता। कोई कोई बच्चे एक तरफ का वजन ज्यादा रखते हैं। कैसे? लौकिक जिम्मेवारियां निभानी है ऐसे समझते हैं और ईश्वरीय जिम्मेवारियां निभानी तो है,
हम्म।
लौकिक जिम्मेवारियां निभानी ही है और ऐसे समझते, और ईश्वरीय जिम्मेवारी निभानी तो है ऐसे कहते हैं।
हम्म। निभानी। हम्म।
वह निभानी ही है और वह निभानी तो है।
हम्म। हम्म।
इसलिए एक तरफ का वजन ज्यादा हो जाता है और रिजल्ट क्या होती है? बोझ उनको ही नीचे ले आता है, ऊपर नहीं उठ सकते।
हाँ।
बोझ वाला साइड सदा नीचे धरती पर लग जाता है और हल्का ऊपर उठ जाता है, और समान वाला भी ऊंचा उठता नीचे धरती पर नहीं लगेगा।
हम्म।
धरती पर लगने के कारण धरती के आकर्षण वश हो जाते हैं।
हम्म।
बोझ के कारण ईश्वरीय सेवा के मैदान पर हल्के होकर सदा सफलता मूर्त नहीं बन सकते।
हम्म।
कर्म बंधन के, लोक लाज के बोझ नीचे ले आता है। कर्म बंधन।
यानी तराजू में अगर दोनों पलड़े समान हों तो दोनों उठ जाएंगे, धरती पर नहीं लगेंगे।
हम्म। हम्म। हम्म।
और अगर एक धरती पर लग जाता है तो धरती के सारी चीज़ें जो कनेक्टेड हैं, धरती उसको वो वहीं रखे रखते हैं उसको।
वो पुल करती है, हम्म, हम्म,
इसमें ये बाबा लोकलाज वगैरह कह रहे हैं।
हम्म, हम्म, हम्म।
हाँ।
तो इसीलिए बाबा कहे, कर्म बंधन के लोकलाज का बोझ नीचे ले आते हैं।
हम्म।
जिस लोक को छोड़ चुके उस लोक की लाज रखते हैं, और जिस संगम युग व संगम लोक के बन चुके हैं उस लोक की लाज रखना भूल जाते हैं।
हाँ। हाँ। हाँ।
जो लोक भस्म होने वाला है उस लोक की लाज सदा स्मृति में रखते, और जो लोक अविनाशी है और इसी लोक से भविष्य लोक बनना है, उस लोक की स्मृति दिलाते भी कभी-कभी स्मृति स्वरूप बनते हैं।
हाँ, उसकी हाँ। हाँ।
गृहस्थ व्यवहार और ईश्वरीय व्यवहार दोनों में समानता रखना अर्थात सदा दोनों में हल्के और सफल होना।
हम्म।
फिर बाबा ने आगे कहा, गृहस्थ व्यवहार नहीं ट्रस्ट व्यवहार।
हम्म।
वास्तव में गृहस्थ व्यवहार शब्द चेंज करो।
हाँ।
गृहस्थ शब्द बोलते ही गृहस्थी बन जाते हो, इसलिए गृहस्थी नहीं हो, ट्रस्टी हो।
हम्म।
गृहस्थ व्यवहार नहीं, ट्रस्ट व्यवहार है।
कहते हैं ना, गृहस्थ व्यवहार में रहते हुए कर्म योगी बनो, तो बाबा कहते हैं गृहस्थ शब्द चेंज करो, नहीं तो उसकी लोक लाज वगैरह में वो पलड़ा भारी रहेगा और उसके सब ध्यान रखेंगे, और जो खाली रहे ऊपर रहेगा, जो आने वाली दुनिया उसका ध्यान नहीं रखेंगे।
हम्म हम्म फंस जाते। हम्म
तो बाबा ने लेफ्ट हैंड राइट हैंड पूछे थे ना, तो उसको बाबा ने पलड़ों के रूप में बताया।
हम्म बता दिया। हाँ, गृहस्थ व्यवहार नहीं, ट्रस्ट व्यवहार।
हाँ।
गृहस्थी बनते हैं तो क्या करते हैं?
हम्म।
गृहस्थियों का कौन सा खेल है?
हाँ।
गृहस्थी बनते हो तो बहानेबाजी बहुत करते हैं, ऐसे और वैसे की भाषा बहुत बोलते हो, ऐसे है ना, वैसे है ना, बात को भी बढ़ाने लग जाते हैं।
हम्म।
यह तो आप जानते हो, करना ही पड़ेगा, यह तो ऐसे ही है, वैसे ही है।
हम्म। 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 हम्म।
यह पाठ बाप को भी पढ़ाने लग जाते हो।
हाँ।
ट्रस्टी बन जाओ तो बहानेबाजी खत्म हो, चढ़ती कला की बाजी शुरू हो जाएगी।
हम्म।
तो आज से अपने को गृहस्थ व्यवहार वाले नहीं समझना, ट्रस्ट व्यवहार है, जिम्मेवार और है, निमित्त आप हो।
यानी बाबा कहता है कि अगर गृहस्थी समझोगे तो बहाने करते रहोगे, और उसका नुकसान क्या होगा कि बहानेबाजी रहेगी लेकिन चढ़ती कला की बाजी नहीं रहेगी, और ट्रस्टी बनोगे तो ट्रस्ट चढ़ती कला की बाजी शुरू हो जाएगी।
हम्म नहीं रहेगी। हम्म
सोचना चाहिए कि कौन सी बाजी खानी है, कला बाजी कौन सी खानी है।
हम्म हम्म जब ऐसे संकल्प में परिवर्तन करेंगे तो बोल और कर्म में परिवर्तन हो ही जाएगा।
हाँ। हाँ हाँ पहले तो सोचे कि हम ट्रस्टी हैं।
हम्म।
हम्म।
तो यही ग्रुप एक एक बहुत कमाल कर सकते हैं।
हम्म।
कर्म योगी सहज योगी का हर एक सैंपल अनेक आत्माओं को श्रेष्ठ सौदा करने के निमित्त बना सकते हैं।
हम्म।
और जो भी हद के गुरु होते हैं उनका एक गद्दी नशीन शिष्य अपने गुरु का नाम बाला करता है।
हम्म।
और यहाँ सतगुरु के इतने सब तख्त नशीन बच्चे हो, एक एक बच्चा कितना श्रेष्ठ कार्य कर सकते हैं।
हम्म। हम्म।
बाप दादा सभी बच्चों को ऐसे सर्विसेबल, विश्व में नाम बाला करने वाले विश्व कल्याणकारी बच्चा समझते हैं। जब एक दीपक दीपमाला बना देता है तो आप एक एक दीपक सारे विश्व में दीपावली कर देंगे।
हम्म। हम्म।
समझा? इस ग्रुप को क्या करना है? वैरायटी ग्रुप को वैरायटी वर्ग वाली आत्माओं के सेवाधारी बन सर्व की सदगति व श्रेष्ठ जीवन बनाने का आधार मूर्त बनना है।
हम्म।
जैसे डबल विदेशी है वैसे यह डबल नॉलेजफुल है, डबल सर्विसेबल है, रिजल्ट भी डबल निकालनी है।
हम्म।
ऐसे सदा सर्व बंधन मुक्त, सदा जीवन मुक्त, विश्व शोकेश के विशेष सोपीश, विश्व शोकेश के विशेष सोपीश, विश्व परिवर्तन करने के आधार मूर्त सदा श्रीमत के आधार पर स्व उद्धार और विश्व उद्धार करने वाले ऐसे सदा विश्व सेवाधारियों को, बेहद के सेवाधारियों को बाप दादा का याद प्यार और नमस्ते।
हम्म। हम्म। हम्म।
फिर बाबा के डॉक्टर्स के प्रति मधुर महावाक्य है।
हम्म।
डबल डॉक्टर्स ग्रुप है ना, जैसे सभी डॉक्टर्स अपने हद की डॉक्टरी के स्पेशलिस्ट होते हैं, वैसे रूहानी डॉक्टरी में विशेष किस सेवा के निमित्त बने हुए हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
जैसे हद की डॉक्टरी में कोई आंखों का, कोई विशेष गले का, कोई सर्जन, कोई सिर्फ दवाइयां देने वाला होता है, तो इस रूहानी डॉक्टरी में क्या विशेषताएं हैं?
हम्म।
एक सेकंड में किसी के पुराने संस्कार रूपी बीमारी को नैनों की दृष्टि द्वारा समाप्त कर दे, अर्थात उस समय उस बीमारी से उनको भुला दे, ऐसी विशेषता वाले डॉक्टर्स हो।
हम्म।
जैसे वह आंखें ठीक कर देते हो, ऐसे अपनी दृष्टि द्वारा किसी के पुराने संस्कार को पहले दबा दे, फिर समाप्त कर दे, उस समय शांत कर दे, ऐसी विशेषता वाले डॉक्टर्स हो।
हम्म।
यह हुआ आंखों का डॉक्टर जो दृष्टि से परिवर्तन कर दे। जैसे डॉक्टर गोली देकर थोड़े समय के लिए दर्द को दबा देते हैं, ऐसे आंखों के डॉक्टर हो जो दृष्टि से उनको संतुष्ट कर दो। हद के नहीं, रूहानी। रूहानी आंखों के डॉक्टर अर्थात रूहानी दृष्टि से शफा देने वाले। फिर दूसरा बाबा ने कहा ऑपरेशन वाले डॉक्टर, जैसे वो औजारों से ऑपरेशन करते हो, वैसे अपने में जो शक्तियां हैं, ये शक्तियां ही यंत्र हो जाए, जिन यंत्रों द्वारा उनकी कमजोरियां समाप्त हो जाएगी।
हम्म।
बाबा कहे जैसे अपने ही थिएटर के यंत्र द्वारा ऑपरेशन करते हो, पेशेंट के यंत्र को नहीं यूज करते हो ना, ऐसे अपनी शक्तियों के यंत्र द्वारा बीमारी को ठीक कर दो।
हम्म।
कामी को निष्कामी और क्रोधी को निष्क्रोधी बना दो।
हम्म।
इसके लिए सहन शक्ति का यंत्र यूज करना पड़े तो ऐसे ऑपरेशन वाले तो ऐसे यहाँ भी अलग-अलग विशेषता वाले हैं। हम्म, तो बाबा का ऐसे ऑपरेशन वाले डॉक्टर हो जैसे उसमें आंख नाक सबके अलग-अलग स्पेशलिस्ट होते हैं, ऐसे यहाँ भी अलग-अलग विशेषताएं हैं। यहाँ भी जितनी कोई डिग्री लेना चाहे तो ले सकता है।
हम्म।
जो सर्व विशेषताओं में ऑलराउंडर हो जाते हैं वे नामी ग्रामी हो जाते हैं।
हम्म।
तो ऐसे आज बाबा ने एक तो पोतामेल, फिर तराजू के रूप में स्पष्ट किया, और फिर कैसे डॉक्टर्स के सामने बाबा ने जो बातें कही कि डबल डॉक्टर कैसे अपनी रूहानी शक्ति से शफा देना है। अच्छा, ओम शांति।